हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। जैसा कि यहां पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, अगर इस तरह का candlestick pattern का फॉर्मेशन हो तो यहाँ पे आपको क्या करना है। यहाँ पे सबसे पहले क्या हुआ, यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं एक अच्छा खासा रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ और उसके अंदर छोटा सा आपको green red green red candle का फॉर्मेशन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो इसके बाद क्या करना, मोस्टली लोग क्या होते हैं यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसके बाद हमें बाई साइड की तरफ जाना या फिर सेल साइड की तरफ जाना। एज ए रिजल्ट वो यहाँ पे रॉन्ग डिसीजंस ले लेते हैं और उसी कारण से उनको लॉस उठाना पड़ता है और बहुत बार वो यहाँ पे TRAP में भी फंस जाते हैं और इनके कारण भी उनको यहाँ पे लॉस उठाना पड़ता है। तो यहाँ पे आप TRAP से कैसे बच सकते हैं, इसके लिए आपको ये जो PATTERN है इसको अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है उन सबको समझना पड़ेगा और उसके बाद आपको यहाँ पे आइडिया मिलेगा कि इसके बाद आपको अप साइड की तरफ जाना या फिर डाउन साइड की तरफ जाना। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन्हीं PATTERN को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और देख सकते हैं ये आपका निफ्टी का आवरली चार्ट है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहता है टाइम फ्रेम को लेके। तो ये जो STRATEGY है और ये जो चार्ट PATTERN है इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम पे आइडेंटिफाई करके इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हो। और यहाँ पे मैं आपको डिफरेंट एग्जांपल बताऊंगा, डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम है। यहाँ पे आप चाहो तो 5 minute, 15 minute, 30 minute, 1 day, 1 hour, कोई भी टाइम फ्रेम का इस्तेमाल आप यहाँ पे कर सकते हो। बस यहाँ पे आपको एक ही PATTERN फाइंड करना। सबसे पहले कि आपको एक ज़बरदस्त रेड कैंडल का फॉर्मेशन करना जिसका साइज भी बिग हो, उसके बाद उसके अंदर छोटा-छोटा आपको green red green red candle का फॉर्मेशन इस तरीके से होना चाहिए। वही हमें PATTERN आइडेंटिफाई करना है और यही PATTERN है जहाँ पे मोस्टली लोग कंफ्यूज होते हैं, गलत डिसीजंस लेते हैं, TRAP में फंसते हैं और अल्टीमेटली नुकसान कर बैठते हैं। तो हम इस तरह के रेगुलर बेसिस पे वीडियो आपको बताते रहते हैं जहाँ पे आप TRAP से बच सकते हैं, नुकसान से बच सकते हैं। तो इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो मिस ना करें। तो यहाँ पे हमें ये PATTERN फाइंड करना है। तो यहाँ पे हम निफ्टी के आवरली चार्ट में ये PATTERN फाइंड करें और ये PATTERN आप किसी भी टाइम फ्रेम में आसानी से फाइंड कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको चार्ट के अंदर घुस के देखना पड़ेगा, थोड़ा सा अच्छे से एनालाइज करना पड़ेगा, तब जाके आप ये PATTERN देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा, प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा। अब इसके पीछे कॉन्सेप्ट आपको समझने की कोशिश करना, फिर आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि इसके बेसिस पे हमें अप साइड की तरफ जाना या फिर डाउन साइड की तरफ। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है, प्राइस आपका ऊपर से नीचे गिर रहा है, ठीक है, मतलब क्या है, सेलर्स मार्केट को कंट्रोल किए हुए सेलर्स मार्केट में हावी है। उसके बाद क्या हुआ, एक जबरदस्त आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका इसी के आसपास ट्रेड करने लग गया। मतलब सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वो कम हुआ, यानी सेलर्स यहाँ पे कमजोर हुए हैं। मतलब वापस से सेलर का स्ट्रेंथ था, लेकिन इस पार्टिकुलर पैटर्न में क्या हुआ, सेलर्स कमजोरी दिखाया, सेलर्स कमजोर हुआ, इसलिए आगे हमें गिरावट देखने को नहीं मिल रहा। जब सेलर्स कमजोर हुआ तो क्या दिखा रहा है, यहाँ पे जो बायर है वो यहाँ पे जबरदस्त तरीके से एक्टिव दिख रहे हैं और बायर अपना स्ट्रेंथ गेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे दो ही चीज हो सकता है कि जब बायर एंट्री किए हैं तो वो क्यों एंट्री किए हैं, या फिर मार्केट रुका है तो क्यों रुका है, दो रीजन हो सकता है। सबसे पहला रीजन क्या है कि यहाँ पे आपका शॉर्ट कवरिंग हो। गिरावट के बाद टाइम टू टाइम हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलता है, यानी जो लोग सेल किए हैं वो क्या करते हैं, वो लोग बाई करते हैं और बाई करके प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकलते हैं। यानी अगर हम इसी रीजन की बात करें, जो लोग यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे भी सेल किए होंगे, वो इस पार्टिकुलर रीजन या कहीं पे भी बाई करेंगे और वो क्या करेंगे, बाई करने के साथ साथ मार्केट से एग्जिट होंगे, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। तो शॉर्ट कवरिंग हमें पॉजिटिव हिंट नहीं देता, ये छोटे से टाइम पीरियड के लिए पॉजिटिव हिंट देता है, जो कि दिखा रहा है कि यहाँ पे सेलर्स बाई करके मार्केट से बाहर निकल रहे हैं। और यही सारा सिचुएशन होता है जहाँ पे रिटेल ट्रेडर इसको बाइंग मोमेंटम समझ के वहाँ पे बाइंग करना स्टार्ट करते हैं और TRAP में फंस जाते हैं। तो ये जो पहला कंडीशन है कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो सकता है। दूसरा कंडीशन क्या है कि यहाँ पे बायर्स मार्केट में एंट्री कर सकते हैं, यानी बायर्स का यहाँ पे एंट्री हो सकता है। तो देखते हैं कि यहाँ पे दोनों में से कौन सा कंडीशन है। अगर बायर्स का एंट्री होगा तो यहाँ पे जो हमें ब्रेकआउट मिलेगा ऊपर साइड की तरफ मिलेगा, लेकिन अगर शॉर्ट कवरिंग होगा तो वापस से जो हमें ब्रेकआउट मिलेगा वो नीचे साइड की तरफ मिलेगा। तो ये दो आइडेंटिफाई करने के बाद हमें ईजिली पता चल जाएगा ये जो ब्रेकआउट का डायरेक्शन है वो ऊपर होगा या नीचे होगा। तो हम ये जो पैटर्न है यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जाम्पल लेंगे और हम सारे एग्जाम्पल में यही दो चीज़ फाइंड करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हुआ है या फिर बायर्स का एंट्री हुआ है। तो यहाँ पे भी हम वही फाइंड करेंगे। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर से नीचे की तरफ कंटिन्यूसली गिर रहा है। अब यहाँ पे आके प्राइस ने आपका एक रेंज यानी एक पैटर्न बना दिया, यानी यहाँ पे क्या हुआ, जो सेलर्स है वो यहाँ पे कमजोर हुए हैं। अब अगर यहाँ पे पहला कंडीशन क्या था, शॉर्ट कवरिंग, अगर यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग होता है तो क्या होगा, शॉर्ट कवरिंग है मतलब प्राइस आपका मैक्सिमम इस लेवल तक जाएगा, इससे ऊपर नहीं जा पाएगा। शॉर्ट कवरिंग भी एक पर्टिकुलर रेंज तक ही होता है, तो यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग होगा तो प्राइस इस लेवल तक जाएगा, इसके ऊपर ब्रेक नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर दूसरा कंडीशन होगा, अगर यहाँ पे बायर्स का एंट्री होगा तो थोड़ा बहुत नेगेटिव मोमेंटम है, तो मैक्सिमम प्राइस आपका इस लोअर लेवल तक आ पाएगा, यानी कैंडल का लोएस्ट पॉइंट के करीब प्राइस आपका आ पाएगा, इससे नीचे जाने के चांसेस बहुत कम दिखते हैं। तो अब देखिए प्राइस आपका यहाँ पे पहला अटेम्प्ट लिया अपसाइड की तरफ ब्रेक करने का, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल भी यहाँ पे अटेम्प्ट लिया है अपसाइड की तरफ ब्रेक करने, यानी दो कैंडल अपसाइड के लेवल को ब्रेक करने की कोशिश किया है। तो चलिए यहाँ पे हमें कुछ पता नहीं चल रहा बायर्स है या फिर शॉर्ट कवरिंग हो रहा है। उसके बाद सारा का सारा कैंडल आपको इसके बीच में ही ट्रेड कर रहा है, यानी यहाँ पे हमें जो पैटर्न बन रहा है उसके बेसिस पे कोई आइडिया नहीं मिल रहा है कि ब्रेकआउट कहाँ मिलेगा, अपसाइड या डाउन साइड। तो यहाँ पे हम ब्रेकआउट का वेट करेंगे, ब्रेकआउट का इंतजार करेंगे। और अल्टीमेटली यहाँ पे क्या हुआ, अपर रेंज को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला है। और जैसे ही अपर रेंज को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला, मतलब यहाँ पे हमारा क्या हुआ, दूसरा ऑप्शन हुआ है, मतलब यहाँ पे बायर का एंट्री हुआ। ये यहाँ पे हम इससे कंक्लूजन पे आएंगे। अब जब बायर्स का एंट्री होगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। अब यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना, entry, stop loss, target price. तो यहाँ पे आप वेल डिफाइन सारा कुछ आपको मिलेगा। तो सबसे पहले एंट्री जो लेना, ये कैंडल आपका क्लोज हुआ, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल जैसे ही ओपन होगा, यानी जो कैंडल ब्रेकआउट देके इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर क्लोजिंग दिया, उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा वहां पे हम एंट्री लेंगे, यानी ये मेरा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। एसएल की बात करें, जो कैंडल आपका ब्रेकआउट दिया है उसका लोएस्ट पॉइंट, यानी तो अगर कोई भी कंडीशन में गैप अप या गैप डाउन होता है तो उससे प्रीवियस कैंडल का भी हम लोएस्ट पॉइंट ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये कैंडल आपका इस लाइन के अंदर है, इसलिए ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। उसके बाद टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो प्रीवियस स्विंग हाई ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। तो सबसे पहला देख सकते हैं यही है, ये हमारा टारगेट वन हो जाएगा, दूसरा ये हमारा टारगेट टू हो जाएगा, तीसरा ये हमारा टारगेट थ्री हो जाएगा। यानी इसने टारगेट वन, टारगेट टू और टारगेट थ्री तीनों को आसानी से हिट किया। बाकी टारगेट वन हिट होने के बाद आप चाहो तो स्टॉप लॉस को ट्रेल भी करके आगे की तरफ जा सकते हो। तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट का कितना मिला है, अगर हम लेवल की बात करें तो लगभग आपका इस पर्टिकुलर लेवल की बात करें तो सिक्सटीन थाउजेंड के करीब यहाँ पे हमने बाई साइड की तरफ एंट्री लिया। उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड के करीब गया है। और ये सारा काम कब हुआ, अगर हम आवरली चार्ट की बात करें तो ये सारा काम लगभग आपका सेम डे हुआ है। यहाँ पे हम डेट भी देख लेते हैं, ये जो शुरू हुआ था आपका सेवनटीन मई से शुरू हुआ था और प्रॉफिट बुकिंग भी आपको अल्टीमेटली जो डेट में आया सेवनटीन मई को ही प्रॉफिट बुकिंग आया। यानी यहाँ पे मुझे चार सौ पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिला, वो भी आपको किस दिन में, इंट्रा डे में यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। तो देख सकते हैं ये आपको इंट्रा डे में भी काम करता है, बीटीएसटी में भी काम करता है, स्विंग ट्रेडिंग में भी काम कर सकते हैं, चाहे ऑप्शंस हो या फ्यूचर्स हो उसमें भी आप काम कर सकते हैं, या फिर शॉर्ट टर्म डिलीवरी ट्रेड में भी ये आपको काम करके दे सकता है अगर हम स्टॉक्स की बात करें तो। तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पे और एग्जाम्पल लेते हैं। अब हम यहाँ पे बैंक निफ्टी पे आते हैं और इसको थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहेंगे।
अब देखिए यहाँ पे बैंक निफ्टी के हम 30 मिनट के टाइम फ्रेम में आ रहे हैं। मैंने बताया था कि मैं आपको डिफरेंट टाइम फ्रेम में ये पैटर्न आइडेंटिफाई करके बताऊंगा, बस आपको यहाँ पे थोड़ा सा मेहनत करना होगा और ये पैटर्न आपको मैनुअली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, इसके लिए कोई स्कैनर अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ पे देखिए ज़बरदस्त रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, उसके बाद क्या हुआ, green red green red candle का फॉर्मेशन हो रहा है। तो अब यहाँ पे दो ही चीज़ हो सकता है, पहला क्या, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो सकता है, या नहीं तो क्या हो सकता है दूसरा पॉइंट कि बायर का एंट्री हो सकता है। तो शॉर्ट कवरिंग होगा तो क्या करेंगे हम, सेल साइड की तरफ जाएंगे और बायर्स का एंट्री होगा तो हम बाय साइड की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पे हम ब्रेकआउट का वेट करेंगे, किस तरफ हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है। अब देखिए यहाँ पे आपका ब्रेकआउट जो दिया है ये पार्टिकुलर कैंडल ही आपका स्लाइटली इसके ऊपर ओपन हो गया है। ये जो आपका ग्रीन कैंडल इसके ऊपर ओपन दे दिया, तो यही इस ग्रीन कैंडल का लोएस्ट पॉइंट क्या हो जाएगा, ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही इसके नीचे आ गया तो यहाँ पे हम एंट्री लेने को ले भी सकते हैं, नहीं लेने को नहीं भी ले सकते, लेकिन जैसे इसके बाहर निकला ये मेरा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बन जाएगा। यानी तो अगर आप इसी कैंडल को लेते हैं बाहर तो इस कैंडल को वेट करके ये कैंडल आपका क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और उसके बाद अगर आप इस पार्टिकुलर कैंडल को ब्रेकआउट कैंडल मानते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टॉप लॉस, उससे प्रीवियस कैंडल इसको एज ए स्टॉप लॉस के रूप में रखना पड़ेगा, क्योंकि ये कैंडल इस लाइन के नीचे नहीं है, हमें इस पैटर्न के अंदर ही स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस है, अगर हम एक्चुअली में लेवल के बेसिस पे देखें तो ये कैंडल ब्रेकआउट दिया, नहीं तो आप चाहो तो सेफ्टी रीजन के साथ आप इस कैंडल को भी मान सकते हो। जो भी रीजन है आप उसके बेसिस पे अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हो। टारगेट प्राइस प्रीवियस स्विंग है, सबसे पहला स्विंग हाई लेवल ये है, तो ये हमारा टारगेट वन बन जाएगा, दूसरा हमारा ये लेवल बन जाएगा टारगेट टू, यानी दोनों लेवल को इसने लगभग लगभग हिट कर ही दिया है। यहाँ पे मुझे जो प्रॉफिट मिला लगभग, अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे अगर हम लेवल्स की बात कर ले तो ये जो लेवल है लगभग 38,300 करीब है, और यहाँ पे जो ऑल द वे गया है 39,000 करीब गया, मतलब मुझे यहाँ पे 700 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिला है। और अगर हम इंट्राडे लेवल के बेसिस पे बात करें तो लगभग यहाँ पे आपको नेक्स्ट डे ये पैटर्न मिला है, और सेम डे अगर हम बात करें तो सेम डे भी अगर एंट्री लेते हैं तो आप कॉस्ट टू कॉस्ट में रहेंगे, लेकिन अगर आप उसके नेक्स्ट डे यहाँ पे एंट्री लेते हैं तो सेम डे आपको यहाँ पे लगभग 300 टू 400 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। और उसके बाद उसके नेक्स्ट डे की बात करें तो यहाँ पे आपको 700 पॉइंट्स के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। तो इंट्राडे में भी आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट मिला। बीटीएसटी ट्रेड अगर आप करते हैं तो उसके बेसिस पे भी यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। बस आपको ये पैटर्न आइडेंटिफाई करना और उसके बाद दो चीज़ आइडेंटिफाई करना, बायर का एंट्री है या फिर शॉर्ट कवरिंग होता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं बैंक निफ्टी में ही और इसी 30 मिनट के टाइम फ्रेम में।
बस आपको देखना है कि पहला कैंडल आपका रेड होना चाहिए। और यहाँ पे हमने इसके ऊपर एक और वीडियो बनाया जहाँ पे पहला कैंडल ग्रीन हो और उसके अंदर इस तरह का पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो, उसके ऊपर भी हमने वीडियो ऑलरेडी बना रखा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए वापस से वेट कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वेट करेंगे ब्रेकआउट का। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट आपको नीचे साइड की तरफ देखने को मिला है, मतलब ब्रेकआउट नीचे साइड की तरफ है, मतलब यहाँ पे क्या हुआ, शॉर्ट कवरिंग हुआ था छोटा सा। तो जब शॉर्ट कवरिंग हुआ था तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना, इनिशिएट करना है। तो अब देखिए ये कैंडल ब्रेकआउट दिया तो हमें जो स्टॉप लॉस रखना इस पैटर्न के अंदर ही स्टॉप लॉस रखना, ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और टारगेट प्राइस की बात करें तो प्रीवियस स्विंग लो जो भी होगा वो मेरा टारगेट प्राइस होगा। नहीं तो अगर हम इंट्राडे लेवल के बेसिस पे काम करते हैं तो बैंक निफ्टी है तो 200-300 पॉइंट के करीब आप प्रॉफिट लेके निकल भी सकते हो। तो यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, लगभग इस पर्टिकुलर लेवल पे एंट्री लेंगे। यहाँ पे हम देख लेते हैं कौन सा लेवल है, लगभग 37,100 करीब है। तो यहाँ पे हम 37,100 करीब यहाँ पे सेल कर रहे हैं और ऑल द वे आपका 36,800 से नीचे आया, यानी एनी how मुझे यहाँ पे 300 का प्रॉफिट मिल गया और वो भी मुझे मिला है लगभग आपको इंट्राडे में, नहीं इंट्राडे में नहीं मिला, बीटीएसटी में मुझे मिला है। सेम डे की बात करें तो सेम डे लगभग आपको कितना 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिला और अगर हम नेक्स्ट डे इंतजार करते हैं तो 300 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। तो यहाँ पे आपको इंट्राडे में भी प्रॉफिट मिल रहा है और उसको अगर आप एक दिन और कैरी फॉरवर्ड करते हैं तो यहाँ पे भी आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो ये सारा कुछ काम करता है, इंट्राडे हो, बीटीएसटी, स्विंग ट्रेडिंग हो या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग हो, सब में आपको काम करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम और एग्जाम्पल पे आते हैं, एचडीएफसी बैंक के 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आ गए। अब इसको थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहेंगे। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, गिरावट दिखा रहा है, यानी नीचे साइड की तरफ आ रहा है और यहाँ पे क्या हुआ, जबरदस्त वेट कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। मतलब क्या दिखा रहा है, जो सेलर्स का है स्ट्रेंथ, जो इसके पीछे का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था वो कम हुआ, यानी सेलर्स यहाँ पे कमजोर हुए हैं। और उसके बाद प्राइस आपका इसी के बीच में मूव करता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे दो चीज हो सकता है, अगर इसको ब्रेक करके अपसाइड निकलता मतलब बायर्स का एंट्री हुआ और इसको ब्रेक करके नीचे जाता मतलब यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हुआ था। अब देखिए ये यहाँ से अटेम्प्ट किया इसको ब्रेक करने का, ब्रेक नहीं कर पाया, फिर नीचे आया, फिर नीचे अटेम्प्ट लिया ब्रेक करने का, नीचे भी ब्रेक नहीं कर पाया, फिर उसके बाद अगला अटेम्प्ट लिया और यहाँ पे इसने इसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया है। तो जैसे ऊपर निकल गया तो उससे जो प्रीवियस कैंडल है, यानी जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा इस पैटर्न के अंदर ही रहेगा, तो उससे पहला कैंडल ये है, तो यानी ये मेरा क्या काम करेगा, एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। इसे थोड़ा सा ऊपर ये एसएल हो जाएगा और इस एसएल को हिट नहीं किया। मैं यहाँ पे आपको लेवल भी बता देता हूँ, इस पर्टिकुलर कैंडल का लोएस्ट पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हो 1336 के करीब है इस पर्टिकुलर कैंडल का लोएस्ट पॉइंट 1336.80 है और इस पार्टिकुलर कैंडल के लोएस्ट पॉइंट की बात करें तो 1337.75 यानी लगभग आपका एक पॉइंट के करीब यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस बच गया है। और इस पैटर्न के बेसिस पे करेंगे तो इसी तरीके से आपका स्टॉप लॉस सेव होता हुआ दिखेगा। रेयर केस में आपको स्टॉप लॉस हिट होता हुआ दिखेगा। इसके बेसिस पे ट्रेड करेंगे तो एक्यूरेसी लेवल लगभग आपका 70 टू 80 परसेंट करीब होगा, यानी अगर आप 10 ट्रेड लेते हैं तो 7 से 8 में प्रॉफिट होगा और 2 से 3 में आपको नुकसान भी होगा। ये भी आपको चल लेना 100% श्योर, ये भी स्ट्रेटजी नहीं, कोई भी स्ट्रेटजी आपको पूरा का पूरा प्रॉफिट बना के नहीं दे सकता है। इसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर निकला और प्रीवियस स्विंग हाई की बात करें तो ये हमारा टारगेट 1 होगा जिसको आसानी से इसने हिट कर दिया और उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आना स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। अगर हम इस पर्टिकुलर लेवल की बात करें, अगर हम एंट्री लेते हैं लगभग आपका 1348 के आसपास और इस लेवल की बात करें तो यहाँ से ऑल द वे ये गया 1360 करीब और वो भी गया इंट्राडे लेवल में ही, यानी इंट्राडे में यहाँ पे आपको कितना प्रॉफिट मिल गया 12 पॉइंट के करीब, यानी लगभग आपको 1% का प्रॉफिट दे दिया। तो इसके बेसिस पे अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। डिलीवरी में ट्रेड करते हैं तो 1% का भी रिटर्न छोटा रिटर्न नहीं माना जाता है। तो यहाँ पे हम और एग्जांपल लेते हैं और यहाँ पे हम रिलायंस में भी देखते हैं। अब यहाँ पे भी देख सकते हैं सेम टाइप ऑफ पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है और यहाँ पे ब्रेकआउट ऊपर साइड की तरफ आपको देखने को मिला और प्रीवियस स्विंग हाई की बात करें तो इसने इसको टारगेट को हिट कर दिया और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आया, लेकिन एसएल को यहाँ पे हिट नहीं किया और वापस से प्राइस आपका ऑल द वे अपसाइड की तरफ गया। यानी यहाँ पे अगर आप कुछ दिन तक वेट करेंगे तो आपको अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे भी मिलता हुआ दिखेगा और कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी सेम इस्तेमाल करना। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल पे आते हैं और ये आपका है विप्रो का डेली चार्ट में। अब यहाँ पे देखिए ये पैटर्न अभी तक एक्टिव ही है। अब देखिए यहीं पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिल गया है, यानी यहाँ पे इस पैटर्न को ब्रेक करके ऊपर निकला है, मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बायर्स एक्टिव है और यहाँ पे हमें क्या करना, बाई साइड की तरफ जाना। अब अगर हम एसएल की बात करें तो ये पैटर्न इससे ऊपर ही निकला है, तो उससे प्रीवियस कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट है, यानी इस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट ये मेरा क्या बनेगा, एसएल के रूप में काम करेगा। तो अभी तक मेरा एसएल भी हिट नहीं हुआ। और अगर हम टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट हम यहाँ पे रखेंगे, यानी पहला टारगेट होगा मेरा लगभग 450 के करीब। और यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो लगभग आपका 425, 425 के करीब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। तो ये चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर है, ये अभी आपका एक्टिव है और आगे आप इसको फॉलो भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्या होता है, मेरा एसएल हिट होता है या फिर क्या होता है, टारगेट प्राइस हिट होता है। तो इसको आप आगे ट्रैक भी कर सकते हो और जो भी कुछ होता है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। बस आपको ये पैटर्न आइडेंटिफाई करना है और उसके बाद देखना है कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हुआ है या फिर बायर्स का एंट्री हुआ, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हो। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, क्योंकि इस तरह के जो वीडियो रहते हैं वो बहुत कम जगह आपको देखने को मिलेगा। इसलिए बेल आइकन भी दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के और भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।